सबसे पहले को लेकर क्या स्थिति रहेगी किस तरह की छूट रहेंगी और क्या छूट नहीं रहें देखें नौ जिलों को रेट जोन भूशित किया है केंज सरकार के दोरा है मत प्रदेश में और केंज सरकार दोरा भी दो वीक का लोगडान हो बढ़ाये कर दोरा है केंज सरकार शुरू से कुछ कुछ एक्टिविटिस को उन्होंने क्योंगी पूरे देश के सभी शहरों में एक सिस्थिति नहीं है पर उन्होंने रेट जोन हो गया और दो अलग ड्रीन येलो जो जोन हो गया उसको लेकि अग्टिविटिस को डिफैन भी किया है कि तो आज इंदॉर जैसे रेड जोन में है तो अभी हम लोगों ने जो ग्रामीन शेतर है मन्रेगा के वर्क शुरू किया है वहां पर समान हम लोगे उपारजन शुरू कर दिया किसानों का कुछ-कुछ जगह हम लोग ग्रामीन जो शुरक्षित थे शाहताने मंडियां भी शु कुछ को हो गई कुछ को देने वाले हैं उसम मिला के ग्रामीड शेत्र में काफी अक्टिविटी को नर्मलाइज करने का प्रयास कर रहे हैं हम लोग और हो भी जाएगी कुछ दिनों में और शहर के शेत्र में अभी अभी ऐस्सेक्टिविटी। जो पूरी तरह से खौला है कल अमगे इंडूस्ट्री एस्ट्री और करेंगे जैसे उनका आउडर बाहर काया हुआ है और उनको कहल्क एल्ट इस्पेच करना है तो वह वाली पर्बिटी यस्पनवा रहे हैं उसको करेंगे नंबर टू जो इनके उनीकषर मनद सरही है उनको सभी रहा है कैसे वह को keyboard कर सकती है उनको सभी सभी द wheat वर रहे है इसके अलावा पर शलो कर सकती हैं उनको भी हम लोग है जो पीछे क्या वजह नहीं हो रहे हैं वह भी मैं आप लोगों से अंडूद करूंगा कि एक जो देव कुंडल जी का सैंपल था उसको लेकर बाते करी गई हैं थोड़ा सहीम रखना पड़ेगा मीडिया को भी कि कोई भी कुछ भी बात ना करें और यह सैंपल मेरे खाल सेंप जो इन्वैलिड होते हैं उसमें टेक्निकल रिजन्स क्या है वो तकनीकी बिशू है एक दम से में नहीं बतला सकता आपको कि मशीन में जब लोड होता है उस समें लोड होने की प्रोसेस पर इकलिश रहती है उस पर दिक्कत आती क्या आती वह ज़िए नहीं बतला पहूंग और वहां से फिर उनका और सिती ठीक होगी तो उनको हमने सेंटर कोविट कर सेंटर वाटर लेलियम रखा वहां बहुती कमफोटेबल पोजिशन है उनकी और सेंपल टेस्ट जो मैं डीन से बता किया था तो उसमें शाय शाम तक उनकी रिसर्ट आने की संभावना है कुछ सुजाओ भी दिये हैं और कुछ चिकित्सा केंद्री जो हमारी जो प्राथ्मिक्स सेवा केंद्री उनके विवस्ता है बढ़ाने की बारी देखिये शुरुवात में जब मैं आया था यहां पर तो बहुत जगे के डॉक्टर से यहां बुला लिये गए गए तो मेरे मेरे को सहरी लगा वो फिर धीरी दिरे करके हम लोने महू के सारे दोक्टर वापस किये कुछ अब देपालपूर की दॉक्तर से यहां हैं दो-तीन दॉक्तर सावेर की भी है इन डॉक्तर को विवर्किंग कर रहा हूं कि जो अलड़ी हमारे दॉक्तर वर्क कर रहे हैं दौर म संख्या कम नहीं है वह उनको किस पेकार से उनका बेस्ट उट्लाइशन करना उनका उसी वर्किंग में हम लोग जनकरी मिले के आट नो दस करीब शकार नहीं कर रहे हैं तो उनको उनकी तंखा रोखने कि उनको शोकास नोटिस देने को और एक शिखावत करके कोई है मैडम अगर हमारे जो स्टेंथ दॉक्तर की उसमें से अगर सभी लोग का बेस्ट उट्लाइशन कर रहे हैं ताकि इस इतने डॉक्तर से इनको फ्री कर सकें ग्रामिन शेत्रों के लिए और यहां पर भी जो माननी मंत्री जीन बोला है जो संजीवनी केंद्र चो चल रहे थे उनको कर सकें ग्रामिन वेच जाएंगे तो महां के संजीन केंद्र हो जाएंगे जो हमारे केंदर हैं उनको रिवाइब करते हैं उसको रेड जोन से और अरेंज कि और कब तक हम हो पाएंगे कि स्टिती है निर्मित हो जाए क्योंकि 19 32 या आखडा भी थोड़ा सा चिंता जाना कर देखिए आखड़ा आखड़ों में फिर बोलूंगा डिपेंड करता है कि स्टेज में इंटिफाय कर रहे हो पेशेंट्स को आप आज से हो सकता है 25 दिन पहले हम लोग बहुत गंभीर आलत में लोगों को इंटिफाय कर पा रहे थे करोना पास्टिव है आज हम लोग बहु बड़ी इमांदारी से तपस्या एक तरह की है बड़ हम लोग भी हम लोगों को बड़ा अजीब सरकता है सिमलर नेचर और वर्क पूरा सब घर में बैठे हैं हम लोग भी सब देख देखके और वर्किंग अट्मासुरी तो अलग तरह का है और घर के अंदर रहना तो ज्या है जो बाहर फैल चुका था वह दिरीदर सटल डाउन हो रहा है अब प्रस्टिल हमको कम से कम 10-15 दिन और लगें के मिनिम्म कि इस चीज को खतम करने में क्योंकि जो लास्ट केसा है का हमारा उसके चौदा दिना गैप चाहिए हमको एक भी पास्टिव केसा इंटिफाइ नह हुआ हुआ है